जबलपुर से हमारी संवाददाता अनामिका सिंह की रिपोर्ट, एटीएम का खुलासा। जबलपुर के कोरा बाजार के अंतर्गत तिलहरी स्थित बैंक ऑफ महाराष्ट्र के एटीएम कैश वैन को गार्ड को गोली मारकर लगभग 33 लाख रुपए लूटकर भागने वाले दो आरोपियों को जबलपुर पुलिस ने बनारस से गिरफ्तार किया। पकड़े गए दोनों आरोपी सगे भाई हैं। सगे चाचा के द्वारा पुश्तैनी संपत्ति को हड़पने और घर से निकल जाने की वजह से हो रही आर्थिक तंगी से दूर रहने के लिए उन्होंने लूट की इस वारदात को अंजाम दिया था। पुलिस ने इन आरोपियों को अदालत में पेश किया, जहां से उन्हें तीन दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया। पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी जब पकड़े गए आरोपियों से इस पूरी वारदात के संबंध में पूछताछ कर रहे थे, तब जबलपुर रेंज के आईजी उमेश जोगा ने बताया, बनारस के रहने वाले सुनील कुमार पाल और मनोज कुमार पाल को उनके पिता ने चाचा के पास रहने के लिए जबलपुर भेज दिया था। दोनों भाइयों के चाचा ने पुश्तैनी जमीन पर कब्जा कर लिया और उन्हें घर से बाहर निकाल दिया। दोनों भाइयों के पास रहने और खाने के लिए पैसे नहीं थे। इस दौरान उन्होंने पुश्तैनी जमीन के विवाद को कोर्ट के माध्यम से सुलझाने का निर्णय लिया, लेकिन इसके लिए उनको पैसे की जरूरत थी। तब दोनों भाइयों ने यूट्यूब चैनल के माध्यम से बैंक डकैती के वीडियोस देखे और वारदात को अंजाम दिए। इसके बाद दोनों भाइयों के रहने के लिए कैंट में एक कमरा किराए पर लिया और बनारस से ही देसी कट्टा और कारतूस का इंतजाम किया। इसके बाद गोरा बाजार थाना अंतर्गत बैंक ऑफ महाराष्ट्र एटीएम की कैश डालने वाली कैश वैन को रैकी करना शुरू कर दिया। 11 फरवरी को कैश वैन से कैश निकालकर और दो कर्मचारी कैश डालने के लिए एटीएम की तरफ बढ़े, तभी इन दोनों भाइयों ने गोली चला दी, जिसमें तीन लोग घायल हुए थे और एक गार्ड राज बहादुर पटेल की मौके पर ही मौत हो गई थी। इसके बाद लगभग 33 लाख रुपए से भरा बैग लेकर दोनों आरोपी फरार हो गए। सीसीटीवी कैमरे के फुटेज से बचने के लिए उन्होंने जंगल में अपनी बाइक छोड़ी और पैदल ही कैंट स्थित अपने कमरे आए और अपना हुलिया बदलकर बनारस की तरफ चल दिए। लेकिन इनके द्वारा किए गए गोलीकांड में सीसीटीवी फुटेज सामने आ गए और जांच के दौरान पुलिस को इनके इनपुट, जिसके आधार पर पुलिस ने बनारस पुलिस को मदद ली और दोनों आरोपियों को बनारस से गिरफ्तार कर लिया। इनके कब्जे से बत्तीस लाख अंठानवे हजार रुपए भी बरामद कर लिए गए। पुलिस ने उस देसी कट्टों को भी बरामद किया जिससे गोली चलाई गई थी। पुलिस ने दोनों आरोपी सुनील कुमार पाल और मनोज कुमार पाल को अदालत में पेश किया और अदालत ने आरोपियों को तीन दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया।
पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी जब इन आरोपियों से पूछताछ कर रही थी, तब जबलपुर रेंज आईजी उमेश जोगा ने बताया, सभी आरोपियों को पूछताछ में कुछ और खुलासा होने की संभावना है। जबलपुर से हमारी संवाददाता अनामिका सिंह की रिपोर्ट।